Manufacture of NaOH from brine की बात करते हैं जी। यहाँ पर मैन्युफैक्चर यानी कि बनाने की कोशिश करते हैं हम यहाँ पर सोडियम हाइड्रोक्साइड या जिसे हम caustic soda भी कहते हैं। क्या कहते हैं जी, यहाँ पर हम लिख देते हैं C A U S T I C, ठीक है जी, कास्टिक और सोडा, ठीक है जी। यहाँ से हमें पता चल गया इसको हम NaOH को caustic soda भी कहते हैं। इसके अलावा जो Brine है वो हमारे पास क्या है जी, NaCl का अगर हम एक्वस सोल्यूशन यूज करें, यानी कि सोडियम क्लोराइड को अगर हम क्या किस फॉर्म में यूज करें जी, एक्वस फॉर्म में यूज करें, ठीक है, NaCl और इसकी एक्वस फॉर्म हमने ली, यानी कि वाटर में डिसॉल्व करके हम इसका सोल्यूशन लेते हैं और यहाँ से इनलेट है, ये फर्स्ट वन जो हमें नजर आ रहा है जी, इसके थ्रू हम इसको इंटर करते हैं इनसाइड और क्या बनाने की कोशिश करते हैं जी, NaOH यानी कि caustic soda. अब जैसे यहाँ से NaCl हमारे पास इस सोल्यूशन में आएगा तो ये हमारे पास जो है क्या बन जाएगा जी, हमारे पास यहाँ पर यू शेप हमें ये बनाता हुआ सेल नजर आ रहा है। इस सेल को हम क्या नाम देते हैं जी, इसको हम नेल्सन सेल नाम देते हैं, ठीक है जी, इसको हम नाम देते हैं नेल्सन सेल। तो यहाँ पर हम ले आते हैं, इसको हम कहते हैं जी नेल्सन्स सेल। ये जो सारी डिस्क्रिप्शन हमें नजर आ रही है किसकी है जी, नेल्सन सेल्स की है, सेल की है। बेसिकली साइंटिस्ट के नाम पर ये नाम रखा गया है इस सेल का। और यहाँ पर हमें बहुत सारी, फर्स्ट ऑफ ऑल तो NaCl हम यहाँ पर से क्या करते हैं जी, यहाँ पर एंटर करते हैं, ठीक है। और उसके बाद क्या होता है, यहाँ पर हमें नजर आ रहा है एनोड, ठीक है, कार्बन का एनोड, जो कार्बन हम यूज करते हैं कोयले की फॉर्म में या किसी भी फॉर्म में हम कार्बन को यूज कर रहे हैं, ग्रेफाइट जैसे हमारे पास सिक्का है उसकी फॉर्म में भी हम यूज कर रहे हैं, ठीक है जी। तो ये हमारे पास क्या है, कार्बन का एनोड है। एनोड क्या है जी, इसको हमने बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से मिलाया हुआ है, इसलिए इसके ऊपर चार्ज क्या है पॉजिटिव, और इसके ऊपर प्रोसेस क्या होगा जी, इसके ऊपर प्रोसेस होगा ऑक्सीडेशन का। यहाँ पर हम लिख देते हैं जी ऑक्सीडेशन का इसके ऊपर जो प्रोसेस होता है, इस वजह से इसको हम कहते हैं ये एनोड है। ऑक्सीडेशन यानी कि हमारे पास क्या होगा जी, इसके ऊपर जो हमारे पास सोडियम क्लोराइड के अंदर दो आइंस बनते हैं, यानी कि पॉजिटिव और नेगेटिव, इसकी तरफ जो है नेगेटिव आयन आएंगे। चले हम इसको लिख देते हैं। पहले हमारे पास जो जनरल रिएक्शन होगा वो क्या होगा, यहाँ पर हमने लिया जी NaCl, दो NaCl के लेट सपोज एक्वस फॉर्म में हमने मॉलिक्यूल ले लिए जी, सॉरी हमने इसके एक्वस फॉर्म में सोडियम क्लोराइड ले लिए दो, ठीक है, उसके दो मोल्स हमने ले लिए या दो हमने जो सोडियम क्लोराइड को एक्वस फॉर्म में ले लिया, तो ये किस में कन्वर्ट होगा, दो सोडियम प्लस आइंस बन जाएंगे, क्योंकि आयनिक कंपाउंड जब भी एक्वस फॉर्म में लेकर जाया जाता है तो वो अपने रिस्पेक्टिव आइंस में चेंज हो जाता है, और इसी तरह से दो ही क्लोराइड आइंस बनेंगे, ठीक है जी। और इनके साथ एक्वस हम लिखना यहाँ पर जरूर लिखना चाहिए हमें।
क्योंकि ये हमारे पास एक्वस फॉर्म में ही मौजूद है। तो ये हमारे पास जो है वो मेन रिएक्शन होता है, यानी कि मेन जो है सोडियम क्लोराइड को जब हम जैसे ही वाटर यहाँ पर हम डालते हैं तो ये आइंस बनते हैं। अब इसमें से जो नेगेटिव आइन है वो क्या करेंगे, इस एनोड की तरफ, जो कार्बन का एनोड है उसकी तरफ जाएंगे जी, और क्या करेंगे जी, ऑक्सीडेशन करेंगे। यानी कि हम कहते हैं कि क्लोराइड जो हमारे पास आइंस थे, ठीक है जी, उसने क्या किया, दो क्लोराइड्स आइन थे हमारे पास, वो एनोड की तरफ यहाँ पर गए, उसने दो इलेक्ट्रॉन अपने अंदर से निकाल दिए बाहर, ठीक है जी, और इस तरह से अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन को रिमूव करना, इसी को हम कहते हैं ऑक्सीडेशन। तो यहाँ पर हमारे पास क्या होगा, दो क्लोरीन के एटम आपस में मिलके और क्लोरीन गैस के मॉलिक्यूल को यहाँ पर बना देंगे, जो कि हमें यहाँ पर नजर आ रहा है क्लोरीन गैस यहाँ से इजेक्ट होती रहेगी। यानी कि इसके ऊपर क्लोराइड आयंस गए, ठीक है जी, उसने अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन को निकाल दिया, क्योंकि ये बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से अटैच था, इस वजह से इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज था। यही वजह है कि क्लोराइड आयंस इसकी तरफ गए और दो क्लोराइड आयंस अपने दो इलेक्ट्रॉन को रिमूव करके दो क्लोरीन एटम जो है वो कंबाइन करके और गैस की फॉर्म में जी उसको क्या कर देते हैं, जनरेट कर देते हैं। तो यहां से हमने देख लिया कि क्लोरीन गैस हमारे पास यहाँ से बन जाती है। उसके बाद ये इस वाली चीज की बात करते हैं, ये जो ग्रे फॉर्म में हमें you form में नजर आ रहा है, ये क्या है जी, इसको हम कहते हैं पोरस एस्बेस्टॉस लाइनिंग। और इससे क्या होता है जी, हमारे पास जो बाकी के आइंस हैं, जैसे अब NaCl के अलावा हमारे पास क्या मौजूद है जी, H2O भी तो मौजूद है, ठीक है। तो H2O की फॉर्म की बात करें तो अगर उसकी भी हम ब्रेकेज की बात करते हैं, ठीक है, तो वो किस में कन्वर्ट होता है जी, यहाँ पर हम इस तरह से भी दिखा सकते हैं और दूसरे तरीके से भी दिखा सकते हैं। अगर हम इसको शो करें कि हमारे पास दो OH जो थे, दो H2O के मॉलिक्यूल थे, तो वो दो OH आइंस में कन्वर्ट होते हैं जी, यहाँ पर हम लिखते हैं। और इसी तरह से हमारे पास क्या बन जाएगा जी, टिपिकली हमारे पास दो H plus बन जाएंगे, ठीक है जी। अब ये जो H plus है, यहाँ पर भी पॉजिटिव आयन बन रहे हैं, यहाँ पर नेगेटिव आयन बन रहे हैं। सोचते अब सवाल ये जहन में आता है कि अगर ये भी हमारे पास नेगेटिव आयन बन रहे हैं और हमारे पास दूसरी जो है वो भी ये पॉजिटिव आयंस बन रहे हैं, इसी तरह से हम ऊपर वाले रिएक्शन में देखें तो पॉजिटिव और नेगेटिव आयन बन रहे हैं, तो सिर्फ क्लोरीन ही पहले इसकी तरफ एनोड की तरफ क्यों गया, वाटर में से जो हाइड्रोक्सिल था वो इसकी तरफ क्यों नहीं गया? जो हमने इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की एक सीक्वेंस के बारे में बताया था, जिसके बारे में जो है वो अगली क्लासेस में हम मजीद पढ़ेंगे, लेकिन एक हमारे पास पोटेंशियल होता है हर एक इलेक्ट्रोड का और हर एक आयन का, उनमें एक ताकत होती है। क्लोरीन जो है वो जल्दी से फौरन से चला जाएगा इसकी तरफ, एनोड की तरफ। यहाँ पर अगर हम बात करें तो हाइड्रोक्सिल की OH आयन हमारे पास है, इसकी कैपेबिलिटी है, इसकी ताकत इतनी नहीं है कि वो एनोड के ऊपर जाए और अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन को निकाल दे, इसलिए वो क्या करता है जी, इस पोरस एस्बेस्टॉस लाइनिंग से क्या करता है, नीचे की तरफ आ जाता है, ठीक है, हाइड्रोक्सिल आयन नीचे की तरफ आता है और यहाँ पर जो सोडियम हमें नजर आ रहा है और H भी हमें नजर आ रहा है, तो हाइड्रोजन क्या करता है जी, हमारे पास जो कैथोड होता है, ये जो सारी ग्रे कलर की आपको, अ, डायफ्राम या आपको स्पॉट से नजर आ रहे हैं यहाँ पर, इसके ऊपर सारा का सारा जो है वो चार्ज क्या होगा हमारे पास, नेगेटिव होगा, जो कि हमें यहाँ पर नजर आ रहा है। मतलब ये है कि इसको हमने बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से अटैच किया होता है, इसलिए इसके ऊपर सारा का सारा नेगेटिव चार्ज होता है। अब इन दोनों में से यानी कि हाइड्रोजन और सोडियम में से ज्यादा एबिलिटी जो है वो हाइड्रोजन की होती है कि वो इसकी तरफ जल्दी आ जाए, ठीक है, और इसकी तरफ वो अट्रैक्ट होते हुए क्या बना देता है जी, यहाँ पर हाइड्रोजन गैस बना देता है। तो उसके लिए हम रिएक्शन यहाँ पर लिखते हैं जी, क्या होता है हमारे पास H प्लस आयंस जो होते हैं वो किस में कन्वर्ट होते हैं जी, यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा ठीक करके लिखते हैं, दो H प्लस आयंस हमारे पास होते हैं जी, ठीक है, और ये क्या करेंगे, इन्हीं दो इलेक्ट्रॉन को यूटिलाइज करते हुए, क्योंकि बैटरी का सर्किट तो हमने इसमें पूरा किया होता है। यहाँ पर अगर आपके पास पॉजिटिव चार्ज से ये, अ, पॉजिटिव टर्मिनल से अटैच है तो यहाँ साइड पे हम बैटरी अगर दरमियान में रखें और उसके बाद ये वाला टर्मिनल जो है हमने अटैच किया होता है जी यहाँ पर इस वाली चीज के साथ, तो ये हमारी पूरी की पूरी सर्किट जो है वो कंप्लीट हो रही होती है। तो ये दो इलेक्ट्रॉन जब इसके साथ, अ, अ, हमारे पास हाइड्रोजन के साथ ऐड होते हैं या हाइड्रोजन में ऐड होते हैं, तो ये क्या बना देते हैं, दो हाइड्रोजन के एटम, और वो दोनों कंबाइन करके हाइड्रोजन गैस बना देते हैं, जो कि हमें इस आउटलेट से बाहर निकलती हुई नजर आ रही है। इसके साथ जी हम लिख देते हैं, गैस को रिप्रेजेंट करने के लिए छोटा सा हम लिखते हैं, और इसी तरह से फ्लोरीन गैस के लिए भी हमने लिख दिया। पीछे हमारे पास जो रह गया जी, एक तो हमारे पास सोडियम बच गया और दूसरा हमारे पास OH बच गया। तो सोडियम प्लस भी हमारे पास दो है आयन, इसी तरह से OH आयन जो है वो भी हमारे पास दो हैं और नेगेटिव के फॉर्म में, तो पॉजिटिव और नेगेटिव जब दोनों कंबाइन हो गए तो इसने हमें क्या बना के दे दिया जी, हमें caustic soda बना के दे दिया, जिसको हम क्या कहते हैं, NaOH। तो ये है जी मैन्युफैक्चरिंग ऑफ caustic soda, और ये एक्वस फॉर्म में हमारे पास अवेलेबल होगा यहाँ पर नीचे। और इसको हम कहते हैं कि हमने क्या किया कि सोडियम क्लोराइड को एक्वस फॉर्म में डाला और उसमें से क्या हुआ जी, वाटर भी हमने क्योंकि साथ ही शामिल किया था तो सोडियम क्लोराइड सोडियम और क्लोराइड आयन में कन्वर्ट हुआ। इसी तरह से हाइड्रोक्सल और एच, सॉरी, एच आयन में हमारे पास वाटर कन्वर्ट हुआ। हाइड्रोजन जो है वो हमारे पास जल्दी अपने कैथोड, इस कैथोड की तरफ जो स्टील का बना हुआ ये हमारे पास यू शेप में और ये हमें डॉटेड नजर आ रहा है, इसकी तरफ चला गया और हाइड्रोजन गैस में कन्वर्ट हो गया दो एटम मिलके। और इसके ऊपर क्या हुई है जी, इसके ऊपर हुई है रिडक्शन। यहाँ पर हम लिख देते हैं रिडक्शन, ठीक है जी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन ऐड किए हैं उसने और इसमें कन्वर्ट हो गया। और अगली फॉर्म हम देखते हैं कि क्लोराइड आयंस जो थे वो इसकी तरफ अट्रैक्ट हुए एज कंपेयर टू हाइड्रोक्सल और क्लोरीन गैस बना के दी, और पीछे Na और OH आयंस हमारे पास बच गए, उसने NaOH बना के हमें दिया, जिसको हम यहाँ से।
अटेन कर सकते हैं जी। और ये स्टीम क्यों दी जा रही है? ताकि हमारे पास ये थ्रू आउट जो है वो हीट अप होता रहे और प्रोसीजर चलता रहे। और बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से हमने एनोड को जोड़ा होता है जी और नेगेटिव टर्मिनल से हमने कैथोड को अटैच किया होता है, इसीलिए इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज और इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है। तो ये है जी manufacture of NaOH from brine.